hello Bruno, आज के इस वीडियो में मैं class -12th Hindi का सबसे ज़्यादा पूछे गए क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो मैं कह रहा हूं 10 नंबर में ये आता है, मैं कह ही नहीं रहा हूं, ये आता है, ये 100% श्योर है। तो ये 20 क्वेश्चन लेकर आया हूँ, ये 100 क्वेश्चन से कम नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। देखिए 16 फरवरी को आपका एग्जाम है, जो कि सबको पता है। तो हिंदी आपकी बार अच्छा फोड़ना है, अच्छा करके आना है, तो आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो 16 फरवरी को यदि आपका एग्जाम है तो ये जरूर लास्ट तक आप जरूर देखना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 100 में 100 आपकी बार हिंदी में लाना है, जो कि मैं प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो प्लेलिस्ट देख लेना, है ना, या तो नहीं है तो कमेंट कर देना, मैं दे दूंगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट 2023 के लिए है, तो भाई साहब जरूर देखना इसको। 2023 स्पेशल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में यहीं से आएगा, bahuviklpiy prasn है। क्या है? bahuviklpiy prasn। आज तक का, क्या आज तक का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट 2023 के लिए 10 नंबर का तो आएगा, ये आपको पता ही है, और 100 में 100 आपकी बार लाना ही लाना है। चलो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। देखिएगा, प्रेम सागर के रचनाकार हैं। प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है, पंडित लल्लू लाल जी हैं। कौन है? पंडित लल्लू लाल। क्लियर, कौन है? पंडित लल्लू लाल है। नेक्स्ट है आपका अष्टयाम के रचयिता। अष्टयाम के रचयिता कौन है? नाभादास जी हैं। कौन है? नाभादास। अष्टयाम के रचयिता कौन है? नाभादास हैं। क्लियर, कौन है? नाभादास। नेक्स्ट है आपका द्विवेदी युग और छायावाद युग, यानी दो युगों में काम करने वाले लेखक कौन है? याद कर लो, द्विवेदी युग और छायावाद युग, दोनों युगों में कौन काम किया है? याद करो, याद करो, बताओ बताओ। गुलाब राय। कैसे याद करेंगे? ट्रिक थोड़ा सुन लो। देखिए, कोई आपके गांव में गुलाब, गुलाब का फूल होगा तो आप समझ लेना, जब गुलाब का फूल है तो ये महकता भी है और देखने में भी अच्छा लगता है। ध्यान दीजिएगा, याद करने के लिए है और इससे कोई लेना देना मुझे नहीं है, ठीक है। याद करने के लिए ट्रिक बता रहा हूँ। तो गुलाब होगा, वो महकता भी है और देखने में भी अच्छा लगता है, यानी दो काम करता है। तो समझ लेना जो गुलाब राय जी हैं वो दोनों युगों में काम करते हैं। अब तुरंत आप पकड़ ले जाओगे, पकड़ ले जाओगे कि नहीं? पकड़ ले जाओगे ना, 100%। आगे, भारत दुर्दशा रचना है, किसका रचना है? भारत दुर्दशा रचना किसका है? किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। ध्यान दीजिए, अभी मैं समझाता हूँ। भारतेंदु हरिश्चंद्र, इसको कैसे याद करेंगे? ट्रिक के साथ सारा बताऊंगा आज मैं। देखिए, जो हरिश्चंद्र जी हैं वो बहुत एक प्रकार से समझ लो ईमानदार है। अब देखिए, भारत दुर्दशा रचना है, तो भारत दुर्दशा रचना किसने लिखा? भारतेंदु। तो यानी जो भारत से स्टार्ट है, अगर भारत पूछ लिए भारत दुर्दशा रचना है, अगर भारत से कोई रिलेटेड है तो वो समझ लेना वही है, वही उसका आंसर है, ठीक है ना। ऐसे याद किया जाता है, ऐसे मैं याद करता था पर्सनली, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, ऐसे याद करता था। तो देखिए यहां से देखिए, भारत दुर्दशा रचना किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। क्लियर, याद हो गया? याद हो गया होगा I hope.
उम्मीद करता हूं याद हो गया होगा। हिंदी का प्रथम नाटक है, बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहुस। अब कैसे इसको याद करेंगे? नहुस, नहुस प्रथम नाटक है क्या? ये पहला नाटक क्या है? नहुस। याद करो जल्दी से। नहुस यानी नहाने से कुछ रिलेटेड ये लग रहा है। अगर कुछ त्योहार आ जाता है, कोई फेस्टिवल आ जाता है पहला पहला, तो उसे क्या करते हैं हम सब जरूर नहाते हैं ना, तो वो हो गया नहुस, यानी नहाना है, ऐसे करके याद करते हैं। ये ट्रिक अगर आपको अच्छा लगा ना प्लीज यार एक लाइक कर देना, है ना। आधे अधूरे के लेखक हैं, कौन है आधे अधूरे के लेखक? क्वेश्चन नंबर सिक्स के आंसर बताओ, कौन है आधे अधूरे? देखिए इसमें समझ में आ रहा है आधे अधूरे लग रहा है कुछ दो चीज है, आधा है और या तो अधूरा है, आधा है या अधूरा है, मतलब दो चीज लग रहा है ना। तो इसको, इसके लेखक कौन है? मोहन है और राकेश है। इसको ऐसे याद करते हैं, मोहन राकेश हो गया, ठीक। इसको ये कैसे याद करेंगे? मोहन राकेश। देखिए आधे अधूरे ना, तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ उसको समझिएगा, नहीं तो बहुत लोग आ जाएंगे ज्ञान ठोकने के लिए नीचे कमेंट में। देखिए अगला है धुमक्कड़ शास्त्र। क्या धुमक्कड़ शास्त्र के रचयिता कौन है? बताओ जल्दी, बताओ फटाफट। सातवां नंबर कौन है? राहुल जी हैं। कौन राहुल? कौन है वो पदयात्रा करने वाले नहीं, सांकृत्यायन जी, कृत्यायन, राहुल सांकृत्यायन जी है। आवारा मसीहा बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, आवारा मसीहा की रचना विधा है। क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर बता दो जल्दी। जीवनी है। क्या है भैया? जीवनी है। क्या है? जीवनी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर नौ, काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की थी, यानी कि काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने किया था? जो आपको नहीं याद आता, देखिए काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने किया? काशी कैसा है? सुंदर है। क्या है? काशी सुंदर है। तो किसने किया? श्याम सुंदर। समझ में आ गया ना किसने में? क्योंकि इसमें चार विकल्प दिया रहेगा, इसमें आपको याद नहीं करना है कि श्याम सुंदर दास, नहीं, आप इसको समझ जाइए। काशी क्या है? स्वच्छ है, सुंदर है। काशी क्या है? सुंदर, सुंदर क्या है? का स्वच्छ, स्वच्छ, सुंदर। तो यहाँ मिल जाएगा आपको श्याम सुंदर दास। समझ में आया? ऐसे याद करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मण पत्रिका के संपादन संपादक करते थे, यानी कौन करता था? अब ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कोई ब्राह्मण ही होगा, कौन ब्राह्मण होगा? तो वो ऊपर होगा, मतलब ब्राह्मण में वो ऊपर होगा। ऊपर मतलब क्या समझ में? नाम से प्रताप, अरे इतना बड़ा नाम, प्रताप नारायण जी हैं। प्रताप नारायण यानी प्रताप और नारायण यानी भगवान का भी नाम इसमें आ गया, मिश्र जी हैं। वो क्या हो गए? ब्राह्मण पत्रिका के संपादक करता है। बहुत आसान है, याद हो गया, कोई दिक्कत परेशानी अभी तक नहीं ना। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने किया?
किसने नहीं, स्थापना किस युग में हुआ था? याद कर लो, किस युग में? भारतेंदु युग में हुआ था। कौन से युग में हुआ था? भारतेंदु युग में। कब हुआ था? किसमें, कौन से युग में? भारतेंदु युग में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पेज का लास्ट क्वेश्चन, लेकिन अभी और क्वेश्चन है नेक्स्ट पेज में, इस पेज का लास्ट क्वेश्चन। नासिकेतोपाख्यान के लेखक, ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सदल मिश्र जी हैं। कौन है? सदल मिश्र जी हैं। नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? सदल मिश्र जी हैं। क्वेश्चन नंबर बारह कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर तेरह नेक्स्ट पेज में चलो चलते हैं। चलिए जी, क्वेश्चन नंबर तेरह में आ गए हम सब। हंस पत्रिका के संपादक थे, कौन थे? प्रेमचंद्र जी थे। कौन थे? प्रेमचंद्र। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए, कौन है? प्रेमचंद्र जी हैं। अगला है, हिंदी एकांकी के जनक माने जाते हैं, कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर चौदह बताइएगा, कौन माने जाते हैं हिंदी एकांकी के जनक? कौन माने जाते हैं? वर्मा जी। कौन वर्मा? राजकुमार। अब देखिए, अब एक चीज और मैं इसमें ट्रिक बताऊंगा आपको। हिंदी एकांकी के जनक, जनक मतलब बहुत अच्छे होंगे, है ना, जनक मतलब ऊंचा, या जनक समझ रहे हो क्या मैं कहना चाह रहा हूँ, एकदम ऊंचा होगा हिंदी एकांकी, तो वर्मा जी कौन? राजकुमार। कौन? राजकुमार। ऐसे याद करो, ठीक है, ऐसे याद करोगे तो याद हो जाएगा। दीप जले शंख बजे के लेखक, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कौन है? कन्हैया लाल जी हैं। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी एकांकी के जनक माने जाते हैं। चलो बताओ, हिंदी एकांकी के जनक कौन माना जाता है? किसने, कौन माना जाता है? राजकुमार जी, जो कि मैं एक बार ऊपर बताया हूं यहाँ पर, तो मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, पूरा कर लेना, मैं गलती से दो बार लिख दिया। गेहूं और गुलाब, क्वेश्चन नंबर सत्रह, गेहूं और गुलाब, तो मतलब इसमें समझ में आ रहा है कुछ अलग अलग है, लेकिन बहुत ज्यादा, ये तो टेंथ में भी पूछा गया था, आपसे पूछा गया होगा, है ना। कौन है? राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष बेनीपुरी। आवारा मसीहा के लेखक हैं, आवारा मसीहा के लेखक कौन है? आप लोग बताइए, आवारा मसीहा के लेखक कौन है? विष्णु जी हैं, विष्णु प्रभाकर जी हैं, विष्णु प्रभाकर हैं क्या आवारा मसीहा के लेखक? समझ में आया? आवारा मसीहा के लेखक कौन है भैया? विष्णु प्रभाकर जी हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, क्या भूलूं क्या याद करूं, किस विधा की रचना है? किस विधा की है? आत्मकथा, आत्मकथा विधा की रचना है। क्लियर? कौन सी विधा की है? आत्मकथा विधा की रचना है। क्या भूलूं क्या याद करूं, किस विधा की रचना है? आत्मकथा विधा की रचना है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। कामायनी जो कि बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है और इसके, इनके नाम से ट्रेन भी चलता है, कामायनी एक्सप्रेस। कौन लिखे हैं? जयशंकर प्रसाद जी लिखे हैं। जयशंकर प्रसाद जी ने लिखे हैं कामायनी। ठीक है, सो I hope आपको समझना जरूर है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।